नमस्कार महापुर्शों का कहना है कि कविता हमें बेहतर इंसान बनने में सहायता करती है इसलिए ये जरूरी लगता है कि कविता सब तक पहुँचे सब कविता को जाने और समझे विशेश रूप से हमारी युवा होती पीड़ी अर्थात कि शूर बच्चे कविता से निकटता बनाए तो एक बेहतर समाज के निर्मान में उनकी भूमिका सार्थक हो सकती है किन्तु ऐसा तभी संभव है जब हम ये जान ले कि कविता है क्या कविता का एक छोर जहां कलपना को आकाश की उचाईयों तक ले जाने के ख्षमता रखता है वहीं जीवन का यथार्थ कविता को धरातल पर लाकर खड़ा कर दिता है यही अंतर विरोध ही कविता का जनक है कविता का भाव जगत चात्रों के लिए हमेशा से जिग्यासा का कारण बनता रहा है इस शंकला के कारिक्रमों में उनकी इने जिग्यासाओं का उत्तर खोजने का प्यास किया गया है रविन्ना ठाकुर की है कविता मूलत बंगला में लिखी गई थी इसका अनुवाद शद्धे आचार हजारफ साद्वेदी ने हिंदी में किया इस कविता के अंदर परंपरा और आत्म संबल के तत्व मौजूद है जिससे की मनुष्य का आत्म बल बढ़ता है इस कविता पर और बातचीत करने के लिए हमारे साथ उपस्तित हैं प्रफेसर लालचन राम डॉक्टर लालचन आपका बहुत-बहुत स्वागत है इस कारिक्रम में नमस्कार इस कविता को समझने से पहले क्या ही अच्छा हो कि हम कभी रविंद्रनाथ ठाकुर का संक्षिप्त जीवन पर चैप्राप्त कर लें बिल्कुल ठेक रविंद्रनाथ ठाकुर बंगाल के रहने वाले थे बंगाल में कोलकाता के निकट जोडा साकों ठाकुर बाडी में साथ मई 1861 को उनका जन्म हुआ चुकि रविंद्रनाथ ठाकुर संपन्न परिवार से थे और अपने माबाप की तिरहमी संतान थे इसलिए उनकी सिक्षा दिक्षा का समुचित उपाय उनके घर पर ही हुआ घर पर ही बहुत सारी भासाओं और बिशेयों पर उन्होंने पू इन्वस्टी कालेज आफ लंदन में भेजा गया और वो परिख्षा छोड़ करके वापस चले आए उसके बाद फिर वो देश में ही रहे और अध्यन अध्यापन की अपनी पुरानी परंपरा जो थी उसमें लगे रहे संगीत की दुनिया में तो कई हजार गीत लिखें कई हजार कविताइं लिखें और संगीत की दुनिया में ऐसा नाम उनका हुआ को उन्ही के नाम पर रविंद्र संगीत बन पड़ा उनकी गीतों के खुद भी उन्होंने संगीत पड़ देखिया जी हाँ चूकि लोक संस्कृती से इतना जुडाव होने के कारण लोक में जो रची वसी धुन थी उसके आधार पर उन्होंने रविंद्र संगीत का नाम दिया और आज पूरे देस में रविंद्र संगीत और उसकी दुनिया में फल फूल रही हैं चित्रकला के भी प्रेमी थे रविंद्रनाथ ठाकूर एक ऐसे कभी हैं जो भारत में भी उतनी ही सम्मान के साथ जाने जाते हैं उतना ही बंगला देश में भी क्योंकि भारत में जो रास्ट्रगान है जनगन मन अधिनायक जय है भारत भाग्य विधाता वो रमिंद्रनाथ ठाकूर का लिखा हुआ है उसी तरह से बंगला में उनकी जो रचना है जो बंगला देश का रास्ट्रगान बनी हुई है वो है आमार सोनार बंगला यह इन ही का प्रसित दगीत है और यह दोनों जगह रास्ट्रगान के रूप में गय क्या बात है 1919 में जब जलिया वाला कांड अंग्रेजों ने किया था जिसमें हमारे देश के बहुत सारे लोग मारे गए थे अंग्रेजों ने 1915 में उनको नाइट हुड की उपाद ही दी थी जलिया वाला कांड की घटना से बिच्छुप धो करके 1919 में उन्हों ने वह उप अच्छा जी और रमिंद्रनाथ ठाकुर को गीतानजली नामक रचना पर नोबिल पुरसकार प्राप्त हुआ इसलिए कि एसिया में साहित्य पर गैर इरोपी ब्यक्ति को पहला नोबिल प्राइज दिया गया इनकी बहुत सारी महत्वण रचनाएं हैं नैवेद्य, पूर्वी, बलाका, छणिका, चित्र और सांध्यगीत, काबुली वाला इसी तरह से उनके उपन्यास हैं बड़े मसूर उपन्यास हैं गोरा, घरे बाहरे, बहुत सारी बिधाओं में उन्होंने लेखनकारिक रिया हैं व्हारती बहाषाओं में आलए, भारती बहाषाओं में और यूर्रपी बहाषाओं में बहीजा गया था, गितांजली जो जिस मिला था तो ये भासा साहित के और हमारे देश की गवरवगाथा में रमित नात ठाकुर का एक बहुत बड़ा अस्थान है 1937 में वो बीमारी के कारण या कैसे अचेत हो गए और 1941 में उनका देहाऊसान हो गया इस तरह से रमित नात टैगोर साहित संगीत चित्रकला के दुनिय में एक बड़ा नाम है आपने बहुत अच्छा परिचय रविना ठाकुर का दिया अब मैं जो पाठिक्रम में गीत लगा हुआ है उसका पाठ करूँगा उसके बाद फिर उस पर बातचीत करें बिलकुल ठीक है बिलकुल शिर्शक है आत्म त्रान विपदाओं से मुझे ब सेथित्य चित्त को नदो स्वान्तुना नहीं सही पर होवे इतना होवे करूणा मैं दुख को मैं कर सकूं सदा जये कोई कहीं सहायक न मिले तो अपना बल पावरुष नहीं ले हानी उठानी पड़े जगत में लाभ अगर वंचना रही तो भी मन में ना मानू ख्षय मेरा त्रान करो अनुदिन तुम यह मेरी प्रार्थना नहीं बस इतना होवे करूणा मैं तरने की हो शक्त अना मैं मेरा भार अगर लगुकर के नदो सांतुना नहीं सही केवल इतना रखना अनुना वहन कर सकूं इसको निर्भय नतशिर होकर सोक के दिन में तव मुख पहचानूं छिन छिन में दुख रात्र में करे वंचना मेरी जिस दिन निखिल मही उस दिन ऐसा हो करूणा मैं तुम पर करूं नहीं कुछ संशाय क्या बात है बहुत अच्छा पाठ किया राक्षाब आपने कविता समझने के लिए ये पाठ बहुत जरूरी था बहुत बहुत धन्यवाद राक्षाब अब हम इसके खंड-खंड करके थोड़ा व्याख्या करेंगे तो कविता समझ में आसानी साइगी ये कविता रविद्न नाठ टैगोर की आत्मत्राण सिर्शक से पाठ्यक्रम में दी गई है इसका हिंदी अनुबाद प्रस्तुत किया है हिंदी भासा साहित के मुर्धन आलोचक आचार हजारी प्रसाद दिवेदी ने आत्मत्राण एक तरह से प्रार्थना गीत है उसी तरह से जैसे हमारे यहां विद्यालियों में प्रार्थना गीत गाया जाता है और एक बहुत प्रचलित सा गीत है कि इतनी सक्ती हमें देना दाता कि मन का विश्वास कम जोर होना लगभग उसी अंदाज में ये प्रार्थ विपदाओं से मुझे बचाओ यह मेरी प्रार्थना नहीं अब देखें तो केवल इतना हो करुणा मैं कभी नम्विपदा में पाऊं भै कि मुझे भै नम है विपदा तो आएंगी पर मुझे बचाओ यह सीरशक है इस कमिता का वह एक तरह से आत्मविस्वास और आत्मसंब को मजबूत करने के लिए है और इस प्रार्थना में भी यही निविदन करता है कभी इश्वर से कि है इश्वर विपदाओं से मुझे बचाओ मेरी यह मेरी प्रार्थना नहीं प्रार्थना इसलिए नहीं कर रहा हूं कि आप मुझे विपदाओं से बचाएं बस इतनी प् हिपधा तो मेरे ओपर आएं जाएं लेकिन उस से मैं डरू नहीं उसका डट कर Chelsea दरू करूं निशित रूप से अगर लिपधा नों से डरू नहीं तो यह आत्मसंबल, सारी लड़ाई आत्मसंबल से ही ज़ी जाती है अपम बिस्वास सही वो कहते हैं मन के हारे हार है मन के जीते जीते जीए तो ये आत्मसंबल आत्मबिस्वास का मामला है दुखताप से व्यथित चित को नदो सांतवना नहीं सही पर इतना होवे करुणा में दुख को मैं कर सकूं सदा जै दुखताप से व्यथित चित कई बार मनुष्य हैं दुख, तकलीफ, कश्ट, पीडा तो आती जाती हैं वो आएंगी पर इसमें हम आपसे कोई सांतवना नहीं चाहते हैं हम आपसे ये नहीं कह रहे हैं करुणा में कि आप हमें सांतवना दीजिए हम तो सिर्फ इतना चाहते हैं कि दुख को मैं कर सकूं नहीं दुख के जो बिपत्ति के पहाड हैं दुख और पीड़ा के जो संकट के बादल है वो इतना मुझे इतना पावरुश इतनी शक्ति दें कि मैं उस पे बिजय पास सकूँ यानि बिपदाओं और दुखों पीडाओं से मुक्ति पास सकूँ बस इतना सा मुझे आत्मसंबल है कोई कहीं सहायक न मिले तो अपना बल पावरुश न हिले हान उठानी पड़ी जगत में लाब अगर बंचना रही तो भी मन में ना मानू चै कहरें कोई कहीं सहायक न मिले न सही हमारी मदद करने वाला हमारी सहायता करने वाला हमें मिले न मिले न मिले न कोई दिक्कत नहीं है तो अपना बल परुष्ण है, हमारी जो ताकत है, हमारी जो सक्त है, हमारी जो परुष्षत है, जो हमारा आत्म विश्वाश है, वह डगमगाए नहीं, वह हिले नहीं, हान उठानी पड़े जगत में लाभ अगर बंचना रही, तो भी मन में न मानूच है, कह रहे हैं कि हान, बेसक इस संसार में हम आए हैं, तो हानि लाब तो चलता रहता है। हानि उठानी पड़े, नुकसान उठाना पड़े, कोई बात नहीं। लाब अगर बंचना, बंचना अर्था तो धोखा, छल, प्रपंच, लाब मिले न मिले, हानि बेसक उठानी पड़े, तो सिर्फ मन में इतना चाहता हूं कि तो भी मन में ना मानू च्छे, तो भी मन में मुझे इस हानि का, इस नुकसान का कोई कस्ट ना हो, गम ना हो, दुख ना हो. आगे कविता बढ़ती है, मेरा त्रान करो, अनुदिन तुम, यह प्रार्थना, यह मेरी प्रार्थना नहीं, बस इतना होवे करुणा में, तरने की हो शक्त या ना में, मेरा त्रान करो, मुझे रोज मेरा उद्धार करो, मुझे संकट से उबारो, मेरी मदद करो, दिन प् पार करो, इसके लिए मैं ये प्रार्थना नहीं आप से कर रहा हूं, मेरी ऐसी कोई प्रार्थना नहीं है, बस इतना है करुणाम है, बस इतना हो कि तरने की हो शक्ति अनाम है, यानि मेरे पास इतनी शक्ति हो कि मैं इन सब से उपर उठ जाओं, यानि ये जो संकट आए, कश स्वेस्ट रहें और उसका सामना और स्वेस्ट नहीं रहेंगे तक शक्ति कहां से रहेगे और ऀदर गता empezar kуд इसको निर्भय मेरा भार अगर लगु करके मेरे उपर जो विपत्य और संकट के भार है उसको कम कर दो या उसके लिए कोई सांतोना मुझे न दो न सही मैं ये नहीं कह रहा हूँ है करुणा मैं कि मेरा भार आप छोटा कर दो मेरे उपर कस्ट और विपत्य के संकट के जो भार है जो बोज हैं उनको हलका कर दो पर इतना तो चाहता हूँ है करुणा मैं कि तरने की हो शक्तिय नाम है जो निरंतर मेरे पास इतनी शक्ति हो कि मैं इन संकटों इन मुसीबतों से इन विपत्तियों के पहाड को मैं पार कर सकूँ उस पर बिजय हासिल कर सकूँ और मेरी शक्ति मुझे में इतना आत्मशक्त आत्मविस्वास हो कि मैं उससे बाहर निकल सकूँ आगे कविता बढ़ती है नतसीर होकर सुख के दिन में तब मुख पहचानू छिन्छिन में दुख रात्र में यसा कुछ गरबढ़ हो रहा है नहीं वो पहले उपर चला गया था एक लाइन छोड़ दिया था हमने बताईए प्रभू ने जानता हूं तो यह जो अनुनाय कर रहे हैं कि मुझे निर्भाय बनाने की कृपा करें यह क्या कहना चाहता है वो कभी यह कहना चाह रहे हैं कि मुझे सांतवना न दीजिये मुझे संकट में कोई मुझे विपत्ति में संकट में सहानुभीत न दीजिये लेकिन मेरे पास इतनी शक्ति जरूर हो यह करुणा मैं कि मैं अपनी शक्ति से आत्मबल से उससे बाहर निकल सकूँ और निर्भाय होकर उसका सामना कर सकूँ निश्यत रूप से मेरा आगे कविता है बहन कर सकूँ इसको निर्भय फिर वही प्राबलम फिर मैं आगे मुझे पढ़ना है मैं वही अठक गया हूँ फिर से पूछ लेजिए पिर से पूछ लेजिए कविता तो इसमें बार कहना चाहता है कभी कि कोई बात ने सांतुना चाहें परन तुम निर्भाय होकर सामना कर सकूँ उसका बिलकुल बिलकुल जी आगे कविता बढ़ती है न तशिर होकर सुख के दिन में तव मुख पहचानू छिन्छिन में दुख रात्र में करे वन्चना मेरी जिस दिन निखिल मही उस दिन ऐसा हो करुणा मैं तुम पर करूं नह कहना चाहते हैं नत सिर होकर सुख के दिन में सुख के दिन में आनंद के छणों में खुसी और परशनता के छणों में नत सिर होकर मैं सिर जुका कर तब मुख पहचानू छिन्छिन में तव मुख मैं अपने मुख को या लोगों को पहचान सकूं छण छण में यानि छण छ मैं लोगों को पहचान सकूं दुख रात रुमें करे मेरी यानि दुख की रात रुम्र त मैं विपदाओं । यहां ज़ी जी परम को निखिलिम Minsard पूर 녹ष और प्रत्वी पुरा छलना करे धोखा दे विपत्ति के समय धोखा दे उस दिन ऐसा हो करुणा में कि तुम पर करुण नहीं कुछ संसय जिस दिन सारी दुनिया पूरी वसुधा के लोग मेरे दुख और काल दुख के विपत्ति के समय मुझे धोखा दे साथ छोड़ जाए उस दिन भी करुणा में तुम पर मैं संसय ने करूँ, संदेह न कर सकूँ, तुम पर मेरी आस्था बनी रहे, रिपेटा, दुख रात्र में करें बंचना, मेरी जिस दिन निखिल मही, उस दिन ऐसा हो करुणा में, तुम पर करूँ नहीं कुछ संसय, यानि जिस दिन दुनिया, यानि पूरी बसुधा के लोग मुझे धोखा दे जाए, चल करें, प्रवन्चना करें, यानि मुसीबत के समय, दुख रात्र में, दुख रात्र में मतलब मुसीबत के समय, उस दिन ऐसा हो करूणा में, उस दिन ऐसा हो करूना मैं कि मैं तुम पर संसय न करूँ यानि तुम पर मेरी आस्था और बिस्वास बना रहे जो भी मुझे धोखा दें चल करें बंचना करें वो उनके प्रति भी मुझे कोई कटुता का भाव नहीं है लेकिन आप से मेरी कोई सिकायत नहीं है इश्वर मु मुसीबत के समय भी मैं आप पर पूरी मेरी आस्था और विश्वास बना रहे मैं निराश नहूं मैं हमेशा तुम पर संदेह ना करूं कि मुझे गलत हो गया यह अच्छा हो गया तुम पर हमेशा आस्था बनी रहे और तुम पर मैं हमेशा विश्वास करता रहूं कोई सं इस्वर को दोस देता है यहां कभी इस्वर को दोस नहीं देना चाहता है इस्वर के प्रति आस्था पूर्ण आस्था और विस्वास बनाए रखना चाहता है और कहता कि चाहे दुनिया के लोग लाख मेरी निंदा करें मेरे मेरे खिलाफ खड़े हों मिझे धोखा दे जाएं उस छड़ भी आपके प्रती मेरे मन में आस्था और विश्वास बना रहे हैं उसमें कोई संदे न पैदा हो आस्था रखने के लिए जिससे की आदमी अपने लक्ष को प्राप्त कर सके बिल्कुल आपने बहुत अच्छी वी आख्या की बस मेरे मन में यह है कि कुछ इसका मूल संदेश अगर हमारे विद्यार्थियों को बता सके तो अच्छा रहे हैं दरसल यह कविता युवा जियार्थियों के लिए बहुत ही आसा आस्था और विस्वास को प्रमोट करती है उसको आगे बढ़ाती है उसका समर्थन करती है इसलिए सबसे बड़ा सत्य है मानुस सत्य बेलकुल मानुस सत्य की प्रतिष्ठा यह कविता करती है क्योंकि सारी समस्याओं और मुसीबतों को आदम मनुष्य अपने आत्मबल से आत्म विस्वास से आस्था से ही उससे निपट सकता है इश्वर या कोई और सकता उससे उबारती नहीं है बस मनुष्य का विस्वास ही उसे और उसकी ताकत उसकी च्छमता उसे उपर ले जाती है एक सकरात्मक द्रिश्टिकून जैसे आप उदारन के लिए कह सकते हैं कि बेसक हमने तैराकी की शिक्षा ली है लेकिन तैरना तो हमें खुद ही है जैसे परिक्षा के समय हम दूसरों से कितना भी ग्यान ले लें पर परिक्षा का पेपर तो हमें ही खुद ही देना है कुस्ती के माइदान में हम जा रहे हैं लाक हमने दाओ सीखा है कोचिंग ली है इसके बावजुदी लड़ना तो हमें तो यो ब्यक्ति की निजटा है जो उसकी मौलिकता है जो उसका आत्मबल है आत्मशक्ती है जो आत्मबिस्वास है वही उसकी पूजी है अउरुसी को बनाये रखने की यह कविता वकालत करती है और विद्यार्थियों के लिए छात्रों के लिए यह कविता एक सकारात्मक दृष्टी पैदा करती है आपने इस कविता के माध्यम से जो मनुशी की अपनी क्षमताएं हैं वो कैसे उनको संचित कर सकता है उस पर आस्था रखते वे उसको आपने उद्धाटित कर दिया है इससे निश्चही हमारी विद्यार्थियों का बहुत लाग होगा आप इस कारिक्रम में आए आपका और में आपकाष्ट कर दो कर दो कर दो कर दो जांग है